नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel kyahaifact में। मेरा नाम है अभिषेक। हमारे देश में पहले जो नेता हुआ करते थे वो दरअसल राजनीति में इसलिए आते थे ताकि लोगों की सेवा कर सकें, लेकिन अब जो भी नेता राजनीति में आता है उसका एक एकमात्र उद्देश्य होता है कि वो कैसे मेवा खाए राजनीति में आके, कैसे यहाँ लूट मचाए और कैसे जनता के पैसे का बर्बाद किया जा सके। और इसलिए ही इस तरह से सत्ते से पैसा और पैसे से सत्ते का जो खेल है वो लगातार चलता है और इसलिए देश में जो चुनाव लड़ना है वो काफ़ी महंगा होता जा रहा है, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो या विधानसभा का चुनाव हो या पंचायत चुनाव, वो दिन प्रतिदिन एक आम आदमी के पहुंच से लगातार दूर होता जा रहा है। और अगर कोई एक आम आदमी ये सोच ले कि वो लोकसभा का चुनाव लड़ेगा तो उसे करोड़ों रुपए खर्च करने पड़ेंगे जीतने के लिए। लड़ने के लिए तो कोई लड़ सकता है, लेकिन एक डिपॉजिट जो है नॉमिनेशन शुल्क देने के लिए भी उन्हें कम से कम दस हज़ार रुपये तो चाहिए ही चाहिए। और इस तरह से जब वो चुनाव लड़ेगा तो उसे जीत नहीं मिलेगी बल्कि उसका जमानत जब्त हो जाएगा। ये एक कठोर लेकिन सच्चाई है। और उसी तरह का हाल विधानसभा के चुनाव में भी है कि वहाँ भी करोड़ों रुपए के खेल होते हैं। जो चुनाव आयोग जो हर बार एक लिमिट तय करता है खर्च की, उसे पार करते हुए करोड़ों रुपए का खेल होता है, जिसे आप बखूबी जानते हैं, और इसी तरह से चलता आ रहा है। लेकिन एक पंचायत चुनाव जो कहीं हद तक लोगों के लिए बचा था कि इसमें एक आम जनता की भागीदारी हो सके, लेकिन दिन ब दिन ये चुनाव भी महंगा होता जा रहा। यहाँ अब एक एक वोट को खरीदने का लोग जुगाड़ बैठा रहे हैं और इसी तरह से जो है अब पंचायत चुनाव चाहे वो किसी राज्य का हो लगातार चलता रहा और बिहार में भी यही हाल है। तो हम आज की वीडियो में आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि दरअसल बिहार के जो चुनाव आयोग ने इस बार के पंचायत चुनाव में उम्मीदवारों की खर्च के लेकर कितनी सीमा जो है वो तय की है, ऊपरी सीमा, और, और अगर इससे ज़्यादा कोई उम्मीदवार खर्च करता है तो उस पर क्या कानूनी कार्रवाई हो सकता है। लेकिन उससे पहले हम आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करते हैं कि आखिर कोई भी उम्मीदवार बिहार पंचायत चुनाव अलग अलग पदों पर जो लड़ रहे हैं उन्हें नॉमिनेशन फ़ी के रूप में कितना रुपया जमा करना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर कोई वार्ड सदस्य पद के लिए चुनाव लड़ना चाहता है तो उसे नॉमिनेशन शुल्क के रूप में ढाई सौ रुपये जमा करने होंगे और ऐसे ही पंच पद के लिए चुनाव लड़ने वाले को भी ढाई सौ रुपये नॉमिनेशन शुल्क के रूप में देने होंगे। लेकिन जो आरक्षित कोटे के अभ्यर्थी होंगे उन्हें सिर्फ आधा रुपया देना होगा, यानी एक सौ पच्चीस रुपया देना होगा, और महिला कोई भी कैटेगरी से हो उन्हें एक सौ पच्चीस रुपया ही देना होगा। इसके बाद आते हैं मुखिया, सरपंच और पंचायत समिति सदस्य पद के लिए। इनके लिए जो नॉमिनेशन करेंगे उन्हें नॉमिनेशन शुल्क के रूप में एक हज़ार रुपये की राशि देनी होगी और साथ ही साथ इनमें भी जो आरक्षित कोटे से होंगे उन्हें आधा रुपया ही देना होगा, यानी पाँच सौ रुपये देने होंगे। उसके बाद आता है जिला परिषद सदस्य पद के लिए। जो जिला परिषद सदस्य पद के लिए चुनाव लड़ेंगे उन्हें नॉमिनेशन शुल्क के रूप में जो है दो हज़ार रुपये की राशि देनी होगी और इनमें भी जो आरक्षित कोटे से जो भी अभ्यर्थी होंगे उन्हें आधा रुपया यानी एक हज़ार रुपये की राशि जमा करनी होगी। अब हम बात करेंगे कि इन पदों पर चुनाव लड़ रहे अभ्यर्थियों के लिए चुनाव आयोग ने जो खर्च की जो ऊपरी सीमा जो तय की है उसके बारे में हम बात करेंगे। दरअसल अगर कोई वार्ड सदस्य पद के लिए चुनाव लड़ रहा है तो वो चुनाव में जो है बीस हज़ार रुपये से अधिक की राशि खर्च नहीं कर सकता है। और अगर कोई पंच पद के लिए चुनाव लड़ रहा है तो वो बीस हज़ार से अधिक की राशि चुनाव में खर्च नहीं कर सकता। साथ ही साथ अगर कोई मुखिया पद के लिए चुनाव लड़ रहा है और सरपंच पद के लिए चुनाव लड़ रहा है तो उनके लिए जो लिमिट तय की गई है वो चालीस हज़ार से रुपये से ज़्यादा की नहीं की गई है। कोई भी उम्मीदवार चालीस हज़ार रुपये से ज़्यादा खर्च नहीं कर सकता है मुखिया और सरपंच पद के लिए। अब बात करते हैं समिति पद के लिए। जो समिति पद पर चुनाव लड़ेंगे बिहार के पंचायत चुनाव में, उन्हें जो है तीस हज़ार रुपये की लिमिट तय की गई है। अगर कोई तीस हज़ार रुपये से ज़्यादा खर्च करेगा तो वो खर्च नहीं कर सकता है। और उसके बाद बात करते हैं जिला परिषद सदस्य पद के लिए। जो जिला परिषद सदस्य पद के लिए कोई चुनाव लड़ना चाहता है तो बिहार में उनकी लिमिट जो है वो तय की गई है एक लाख रुपए, यानी जिला परिषद सदस्य पद पर चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार एक लाख रुपए से ज़्यादा खर्च नहीं कर सकते हैं। लेकिन अब बात आती है कि क्या उम्मीदवार इतना ही रुपए खर्च करते हैं या इससे ज़्यादा करते हैं। ये तो आपको बेहतर मालूम है कि किस तरह से रुपए का खेल होता है, किस तरह से पंचायत चुनाव में उम्मीदवार पैसे बांटते हैं और जो जो उम्मीदवार जीतते हैं वो कितने रुपए खर्च कर करके उस पद तक पहुंचते हैं। ये गांव घर में चर्चा का विषय अक्सर बना करता है और हम आप जानते भी हैं। इसीलिए हम कोशिश करें कि ऐसे उम्मीदवारों को वोट ना दें जो ज़्यादा रुपए खर्च करते हों, जो पैसे उड़ा रहे हों, ऐसे उम्मीदवारों को वोट नहीं देना है जो आपके लिए ईमानदार हैं और उन्हीं लोगों को आप वोट करिए। और इस एक बात आपको बतानी बहुत ज़रूरी है कि अगर कोई उम्मीदवार इस लिमिट से ज़्यादा तय खर्च करता है तो अगर उस पर जो है कानूनी कार्रवाई हो सकती है, उन्हें सज़ा हो सकती है और अगर कोई जीत जाता है तो उसकी जो है चुनाव जो है रद्द हो सकती है, वो अयोग्य घोषित हो सकती है। आप ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर आते रहिए। हम बिहार पंचायत चुनाव के पर लगातार वीडियो बना रहे हैं और आने वाले समय में हम बिहार अभी जो असेंबली इलेक्शन चल रहा है अलग अलग राज्यों में, उन पर भी वीडियो बनाएंगे, उनसे जुड़ी जो रोचक बातें हैं वो हम आपको बताएंगे। देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमारे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद।